Jaipur के शास्त्रीनगर इलाके से नाहरगढ़ के चरण मंदिर घूमने जाने की कहकर निकले दो भाइयों में से छोटे Ashish पाराशर का शव पहाड़ियों पर मिला था और बड़ा भाई Rahul अभी भी लापता है। चार दिन से चल रहे सर्च के बाद भी Rahul का अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। वहीं Ashish का आज अंतिम संस्कार कर दिया गया है। इधर इस मामले में एसआईटी का गठन किया गया है और वहीं आज नाहरगढ़ की पहाड़ियों पर हेलीकॉप्टर से लगातार सर्च अभियान जारी है और दोपहर करीब एक बजे Jaipur एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी थी और बता दें कि दो बजे तक नाहरगढ़ की पहाड़ियों और आसपास में सर्च किया गया। वहीं इस मामले में पुलिस को Rahul की कॉल डिटेल से बड़ा इनपुट हाथ लग चुका है। पुलिस अधिकारियों के अनुसार Rahul के कॉल डिटेल में एक लड़की का नंबर सामने आया है और इस लड़की से हादसे वाले दिन भी बात की गई थी और इससे पूर्व बुधवार को Jaipur police commissioner Biju George Joseph बुधवार शाम नाहरगढ़ पर गए और पुलिस अधिकारियों से मौका स्थिति की जानकारी भी उन्होंने ली थी। Rahul व Ashish के परिजनों ने कुछ लोगों पर शक भी जताया है और ऐसे में एसआईटी उन सभी लोगों की भूमिका की जांच करेगी। इसके अलावा जिस फाइनेंस कंपनी में दोनों भाई जॉब करते थे वहां के कर्मचारियों और उनके जॉब को लेकर भी जांच की जाएगी। और पुलिस सूत्रों के अनुसार जब Rahul और Ashish की कॉल डिटेल खंगाली तो ये सामने आया, खुलकर ये सामने आया कि हादसे वाले दिन Ashish ने अपनी मां को कॉल करके करने के बाद में नाहरगढ़ के गार्ड को भी कॉल किया था। बताया गया कि वह रास्ता भटक गया है। वहीं Rahul के Mobile से एक लड़की का भी नंबर मिला है और लगातार बताया जा रहा है कि हादसे वाले दिन Rahul की इस लड़की से भी बात हुई थी। पुलिस कॉल डिटेल के आधार पर अपनी जांच को आगे बढ़ा रही है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या अब ये Mobile खोल देगा इस पूरे मामले का राज, हटा देगा इस पूरे मामले से पर्दा। फिलहाल के लिए जुड़े रहिए पंजाब केसरी के साथ। नमस्कार।